नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Jai Kumar Tiwari है। मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं department of housing and urban planning, government of Uttar Pradesh से रिटायर्ड असिस्टेंट इंजीनियर हूं। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा कि गाजियाबाद विकास प्राधिकरण द्वारा अपने विकास क्षेत्र के अंतर्गत जो भी अवैध कॉलोनियां बनी है उन अवैध कॉलोनियों की एक सूची जारी की है और पब्लिक में ये बताने की कोशिश की है कि अगर अवैध कॉलोनी में आप प्लॉट खरीदोगे तो किसी भी समय ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की जा सकती है। और ये पब्लिक को भी ध्यान रखना चाहिए जो भूखंड खरीदना चाहते हैं ऐसे लोगों को कि कोई भी अवैध कॉलोनी है अगर तो उसमें वो भूखंड ना खरीदें, अन्यथा विकास प्राधिकरण या तो उस पर नियमानुसार कार्रवाई करेगा पूरी कॉलोनी पे, कॉलोनी के ध्वस्तीकरण के लिए, या फिर व्यक्तिगत मकानों के भी ध्वस्तीकरण के अलग अलग आदेश जारी किए जा सकते हैं। किसी भी तरह से किसी विकास क्षेत्र के अंतर्गत कोई भी अवैध कॉलोनी किसी भी सूरत में उसके अंदर निर्मित भवनों के नक्शे पास नहीं किए जा सकते हैं और किसी न किसी दिन उन पर ध्वस्तीकरण के आदेश पारित किए जा सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि अगर आप भूखंड खरीदना चाहते हैं विकास क्षेत्र के अंतर्गत, मतलब विकास प्राधिकरण की सीमा के अंतर्गत, तो आपको अवैध कॉलोनी में प्लाट लेने से कैसे बचा जा सकता है, इसकी जानकारी पहले से रहे, इसके बारे में मैं बात करूंगा। दोस्तों, अगर कोई विक्रेता आपको भूखंड बेचना चाहता है तो आपको सबसे पहले उससे ये पूछना चाहिए कि भाई आपने विकास प्राधिकरण से इसका लेआउट पास करा लिया या नहीं करा लिया है अपनी कॉलोनी का। अगर लेआउट पास करा लिया है तो आप हमें वो स्वीकृत लेआउट दिखा दो जिसके अंतर्गत विकास प्राधिकरण ने अपने लेआउट का नंबर, परमिट नंबर दिया हो, और आप प्रथम दृष्टया वो लेआउट देख सकते हैं। अगर वो विकास प्राधिकरण से स्वीकृत है तो उस लेआउट के ऊपर विकास प्राधिकरण के अधिकारियों के मोहरयुक्त हस्ताक्षर होंगे और परमिट नंबर लिखा होगा और एक स्वीकृत पत्र भी साथ में जारी होता है, वो आप देख सकते हैं, जिससे आपको पता लग जाएगा ये कॉलोनी स्वीकृत है या नहीं है। इसके अंदर अगर वो स्वीकृत कॉलोनी है तो आप प्लॉट ले सकते हैं, उसका नक्शा पास हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। या दूसरी स्थिति ये बनती है कि विकास प्राधिकरण द्वारा अगर कोई अपनी योजना विकसित की गई है या उत्तर प्रदेश आवास एवं विकास परिषद द्वारा अपनी योजना विकसित की गई है या किसी अन्य सरकारी विभाग द्वारा कुछ प्राधिकरण क्षेत्र की सीमा के अंतर्गत नगर निगमों द्वारा भी अपनी अपनी योजना विकसित की जा रही हैं, तो अगर किसी सरकारी योजना के अंतर्गत आपने भूखंड खरीदा है या फ्लैट खरीदा है तो आपका वो वैध है, फिर उसमें कोई समस्या नहीं है। लेकिन अगर प्राइवेट कॉलोनाइजर के अंतर्गत डेवलप की जाने वाली कॉलोनी के अंदर कोई आपने प्लॉट खरीदा है या खरीदने जा रहे हैं और उसका लेआउट स्वीकृत नहीं है तो फिर वो अवैध कॉलोनी है और आपको उसमें कभी न कभी दिक्कत आ सकती है और आपका भूखंड पर जो भवन का निर्माण कर लिया वो ध्वस्त किया जा सकता है या पूरी कॉलोनी को जो अवैध रूप से बनाई गई है, विकसित की गई है, वो ध्वस्त की जा सकती है प्राधिकरण द्वारा। तो इससे आपको बचना है। दोस्तों, इसके बाद अगर वो बिल्डर आपके कहने से स्वीकृत लेआउट प्लान दिखा देता है तो आप समझ लेंगे कि इसका लेआउट पास है।
इसके साथ ही आपको उससे ये पूछना है कि भाई इसका आपने रेरा में रजिस्ट्रेशन करा लिया है या नहीं करा लिया है। तो अगर वो आपको दिखाता है कि भाई रेरा का रजिस्ट्रेशन नंबर ये है, देख लीजिए, तो आप उस रजिस्ट्रेशन नंबर को रेरा की वेबसाइट पर डाल के उसको चेक भी कर सकते हैं कि रेरा में वास्तव में वो रजिस्टर्ड है या नहीं है, कोई उसने गलत नंबर तो नहीं दे दिया है। और प्रथम दृष्टया आप ये जांच कर पाएंगे कि आप जिस कॉलोनी में प्लॉट लेना चाह रहे हैं वो स्वीकृत है या नहीं है। दोस्तों, प्राधिकरण सीमा के अंतर्गत केवल आप स्वीकृत लेआउट के अंतर्गत, जिनके लेआउट प्राधिकरण द्वारा स्वीकृत कर लिए गए हैं, या विकास प्राधिकरण, उत्तर प्रदेश आवास एवं विकास परिषद या किसी अन्य सरकारी विभाग द्वारा विकसित की गई योजनाओं के अंतर्गत ही भूखंड खरीदें, वही वैध है। इसके अलावा अगर आपको मौके पर जाकर देखना है तो आप उस भूखंड से संबंधित जो भी साइट है, साइट पे उसमें 20, 30, 50 या 100, 200 जितने भी भूखंड हैं विकसित किए होंगे बिल्डर द्वारा, आप उस क्षेत्र के अंदर भ्रमण करके दे सकते हैं, या उसके कार्यालय में उसने कोई ऑफिस बनाया हुआ है साइट पर, तो उसने उस पूरी कॉलोनी का लेआउट बना के भी रखा होगा जिसमें भूखंड अलग अलग साइज के अलग अलग रोड्स पर दर्शाए गए होंगे। तो आप देख सकते हैं प्रथम दृष्टया कि भाई इसके अंतर्गत जो लेआउट है उसकी सड़क की चौड़ाई कितनी है, क्योंकि विकास प्राधिकरण द्वारा कोई भी लेआउट स्वीकृत किया जाता है तो उसकी जो सड़कें हैं कम से कम चौड़ाई 9 मीटर होती है या 30 फुट होती है। 9 मीटर या 30 फुट से कम चौड़ी सड़क पर कोई भी लेआउट स्वीकृत नहीं किया जा सकता है। ये प्रथम दृष्टया देखने की बात है। इसके अलावा जो बिल्डर बनाते हैं वो कोई भी 30 फुट चौड़ाई की सड़क नहीं छोड़ते हैं अगर उनका लेआउट स्वीकृत नहीं है, अवैध रूप से विकसित की गई कॉलोनियां हैं तो आप प्रथम दृष्टया इस तरह जांच कर सकते हैं। उसके बाद अगर उन्होंने कोई पार्क नहीं छोड़ा है, जो हमारा 5 से 10% 15% तक अलग अलग परिस्थितियों में जो हमारी ओपन लैंड पार्क के रूप में छोड़नी होती है, ग्रीन बेल्ट के रूप में छोड़नी होती है, वो नहीं छोड़ी गई है। सामान्य सुविधाओं के रूप में कोई कम्युनिटी सेंटर या स्कूल जैसे बड़ी कॉलोनियाँ, उसमें प्रावधान है बिल्डिंग बायलॉज के अंतर्गत कितनी बड़ी कॉलोनी पे आपको कम्युनिटी सेंटर छोड़ना है और कितने क्षेत्रफल की कॉलोनी पर आपको स्कूल किस कैटेगरी का बनाना है, प्राइमरी स्कूल या इंटर कॉलेज। तो ये सुविधाओं के युक्त और स्वीकृत लेआउट प्लान के अंतर्गत जो भी कॉलोनियां विकसित की गई हैं वही वैध हैं, उन्हीं के अंदर आप भूखंड खरीदें। ये मेरा सुझाव है आपसे। दूसरा दोस्तों, अब ये बात आती है कि अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो फिर कैसे करें, आप अपने से नहीं जांच कर पा रहे हैं कि स्वीकृत है नहीं है, तो आप उसके जो हमारे विकास प्राधिकरण से रजिस्टर्ड इंजीनियर हैं, उन्होंने अपने कार्यालय खोल रखे हैं, उनसे संपर्क कर सकते हैं और जो परमिट नंबर वगैरह उन्होंने दिया है या बिल्डर आपको जो लेआउट दिखा रहा है उस लेआउट की कॉपी ले जाके आप उनको बता सकते हैं। उनको नियमों की जानकारी रहती है, वो आपका लेआउट देख के ये बता सकते हैं कि स्वीकृत है या नहीं है, और स्वीकृत लेआउट के अंतर्गत ही आप भूखंड खरीदें, ये वो सलाह देंगे आपको। और आपके स्वीकृत कराने में अगर वो स्वीकृत हो सकता है, किसी मुख्य मार्ग पर स्थित है, तो वो आपकी मदद भी करेंगे, आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। और इसके बाद भी अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो आप विकास प्राधिकरण के कार्यालय में जाके जो संबंधित विभाग है, मास्टर प्लान अनुभाग जिसको कहते हैं, तो बिल्डर द्वारा दी गई सूचनाओं की वहाँ पर जांच कर सकते हैं, या सामान्य ज्ञान से वहाँ पूछ सकते हैं कि भाई ये कॉलोनी बनाई जा रही है तो ये स्वीकृत है या नहीं है। विकास प्राधिकरण द्वारा जो अवैध कॉलोनियों की सूची जारी की गई है, इस समय हम गाजियाबाद विकास प्राधिकरण की बात कर रहे हैं, तो गाजियाबाद विकास प्राधिकरण में कुल 8 जोन हैं। पूरे विकास क्षेत्र को गाजियाबाद विकास प्राधिकरण ने 8 जोन में विभाजित किया हुआ है। इस पूरे विकास क्षेत्र के अंतर्गत गाजियाबाद विकास क्षेत्र का पूरा एरिया, जिसके अंतर्गत लोनी जो महायोजना है वो भी शामिल है, मोदी नगर है वो भी शामिल है, और डासना का पुराना एरिया है जिसमें काफ़ी एग्रीकल्चर लैंड यूज के अंतर्गत भी है वो है। तो अब दोस्तों बात करते हैं कि ये विकास प्राधिकरण सीमा के अंतर्गत अवैध कॉलोनियाँ क्यों बन जाती हैं, इसका कारण क्या है। दोस्तों अब मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि विकास प्राधिकरण के अंतर्गत जब मास्टर प्लान बनाया जाता है तो उस समय ये ध्यान रखना चाहिए गवर्नमेंट को, जो chief town and country planning विभाग है जिसके सहयोग से विकास प्राधिकरण सहयोग करते हैं, संबंधित विकास प्राधिकरण और chief town and country planning का विभाग साथ में दोनों सहयोग से उस विकास क्षेत्र का मास्टर प्लान तैयार करते हैं। तो जब कोई नया मास्टर प्लान बनाया जाता है तो उस विकास क्षेत्र के अंतर्गत बनने वाले मास्टर प्लान में सम्मिलित समस्त भूमि का भू उपयोग निर्धारित किया जाता है, लेकिन सामान्यतः ऐसा हो नहीं पाता है। जैसे कई विकास प्राधिकरणों में इस समय नए मास्टर प्लान 2031 तक के बनाए जा रहे हैं, जैसे कि बरेली विकास प्राधिकरण है, गाजियाबाद विकास प्राधिकरण है जिसमें लोनी क्षेत्र, मोदीनगर क्षेत्र शामिल किया गया है साथ में, और इसी तरह लखनऊ विकास प्राधिकरण का 2031 तक का महायोजना इस समय प्रभावी है। अयोध्या विकास प्राधिकरण की 2031 तक की महायोजना बनाई जा रही है, कानपुर विकास प्राधिकरण की महायोजना बनाई जा रही है। तो जो महायोजनाएं बनाई जा रही हैं उस महायोजना में विकास क्षेत्र के अंतर्गत अगर कोई कृषि भूमि शामिल की जा रही है, एग्रीकल्चर लैंड शामिल की जा रही है, तो विकास प्राधिकरण द्वारा बनाते समय ही या chief town and country planning द्वारा महायोजना बनाते समय ही ये ध्यान रखना चाहिए कि विकास क्षेत्र के अंतर्गत शामिल की गई कृषि क्षेत्र को उसी रूप में कृषि भूपयोग में ना रखे, उसका भी भूपयोग निर्धारित कर दे, क्योंकि जब कोई क्षेत्र विकास प्राधिकरण की सीमा के अंतर्गत महायोजना में सम्मिलित हो जाता है तो सामान्यतः वहाँ कृषि नहीं होती है, क्योंकि विकास प्राधिकरण के अंतर्गत महायोजना की सीमा के बाहर भी आवासीय गतिविधियां विकसित होने लगती हैं। विकास प्राधिकरण की सीमा के बाहर के क्षेत्र में जब आवासीय गतिविधियां चालू हो जाती हैं तो ये कैसे संभव है कि विकास प्राधिकरण की सीमा के अंतर्गत आवासीय गतिविधियां ना चालू हों। और अगर विकास प्राधिकरण ने या chief town and country planning में महायोजना बनाते समय विकास प्राधिकरण की सीमा के अंतर्गत एग्रीकल्चर लैंड यूज में अन्य भूपयोग का प्राविधान नहीं किया, उसको एग्रीकल्चर ही रख दिया है अगले 10 साल के लिए, तो ये मान के चलिए कि उस क्षेत्र में अवैध कॉलोनियों का निर्माण या विकास होने से रोकना सरकार के लिए बहुत ही कठिन है। तो इसमें मैं तो ये कहूँगा कि पहली जो गलती है वो सरकार की, विकास प्राधिकरण की या chief town and country planning विभाग की भी है कि महायोजना सीमा के अंतर्गत आने वाली जो नई महायोजनाएं बन रही हैं उनके अंतर्गत जो कृषि भूमि शामिल की गई है उसको महायोजना के प्रावधानों में महायोजना के निर्माण के महायोजना के बनाते समय ही जो आगामी 10 या 20 वर्षों के लिए महायोजना बनाई जा रही है उसमें उन कृषि भूपयोगों को कृषि भूपयोग ही ना रखा जाए, उसके अंतर्गत आवासीय या अन्य भूपयोग जो भी आप देना चाह रहे हैं उसका प्रावधान साथ ही कर दिया जाए, अन्यथा उस कृषि भूपयोग में आगामी समय में अवैध कॉलोनी का निर्माण या विकास होने से रोका जाना बहुत ही कठिन है। तो यहाँ सरकार की गलती मुझे प्रथम दृष्टया प्रतीत होती है, पहली। दूसरा गलती सरकार की ये भी है कि जो हमारा UP urban planning and development act 1973 है उसमें ये स्पष्ट निर्देश दिए गए हैं कि महायोजना बनने के साथ ही या एज सुन एज पॉसिबल महायोजना क्षेत्र के अंतर्गत जोनल डेवलपमेंट प्लान भी बना लिए जाएं, अर्थात उस महायोजना क्षेत्र में सम्मिलित समस्त भूमि के जो क्षेत्र शामिल हैं उन क्षेत्रों के क्षेत्रीय विकास के लिए जो सड़कें जहां बनाई जानी है उनका प्रावधान भी महायोजना बनने के साथ ही या एज सुन एज पॉसिबल बना लिया जाए। लेकिन व्यवहारिक रूप से ये नहीं हो पा रहा है, ये भी सरकार की गलती है और सरकार का इसमें अंकुश नहीं है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि गाजियाबाद विकास प्राधिकरण जिसका मास्टर प्लान 2021 जो अभी प्रचलित है वो लगभग 20 साल पहले बनाया गया था और अभी तक उसमें सारे जोन्स के जोनल डेवलपमेंट प्लान नहीं बनाए गए हैं, जबकि अगली महायोजना 2031 तक की बनने के लिए तैयार है जिसके लिए आपत्ति सुझाव मांगे गए हैं। तो इन परिस्थितियों में जब आप डेवलपमेंट प्लान जोनल बना के नहीं दोगे समय पर, तो फिर लोग कैसे समझेंगे कि कहाँ पर सड़क बननी है, कहाँ पर कितनी चौड़ी सड़क बननी है, कौन सा मास्टर प्लान रोड है, उसका जो मास्टर प्लान रोड की लैंड है वो एक्वायर नहीं करोगे, जोनल रोड की लैंड एक्वायर नहीं करोगे, जोनल और रीजनल पार्क आप नहीं बनाओगे, तो फिर उस क्षेत्र में जब प्लानिंग या रोड नेटवर्क पब्लिक को पता नहीं रहेगा जो फ्यूचर में बनने वाला है, तो अवैध कॉलोनी का विकास होने से कैसे रोक पाओगे। दोस्तों, इसी के साथ मैं ये आपको बताना चाहूँगा कि आप अपने स्क्रीन पर देखिए गाजियाबाद विकास प्राधिकरण द्वारा जिन अवैध कॉलोनी की सूची जारी की गई है उनको आप देखिए। दोस्तों, गाजियाबाद विकास प्राधिकरण द्वारा जारी की गई अवैध कॉलोनियों की सूची आपके स्क्रीन पर है, आप इसको देखिए और ये देखिए कि कहीं आपका मकान या आपकी कॉलोनी भी तो इस अवैध कॉलोनियों की सूची में दर्ज नहीं है। आप स्क्रीन पर धीरे धीरे देखिए, क्योंकि ये सूची काफ़ी लंबी है और इसमें पूरी सूची में 321 अवैध कॉलोनियां हैं जो गाजियाबाद विकास प्राधिकरण ने अभी ये लिस्ट जारी की है अवैध कॉलोनियों की। तो 321 अवैध कॉलोनियों को हम आपको पढ़ के सुनाएं, इसमें काफ़ी समय लगेगा और इसका कोई उपयोग भी नहीं है। आप अपने स्क्रीन पर इसको देख लीजिए और ये देखिए कि कहीं आपके द्वारा बनाया गया मकान तो इस अवैध कॉलोनी की सूची में जारी नहीं है। मैं आपको ये बता देता हूँ कि जो गाजियाबाद विकास प्राधिकरण का क्षेत्र है इसमें मोदीनगर का क्षेत्र भी शामिल है, लोनी का क्षेत्र भी शामिल है और गाजियाबाद विकास क्षेत्र का अपना गाजियाबाद का क्षेत्र भी शामिल है जिसमें डासना भी शामिल है। तो आप अपनी स्क्रीन पर लिस्ट देखिए। और अब मैं बात करता हूँ कि अगर आप अवैध कॉलोनी में प्लॉट खरीद लेंगे तो एक बड़ी समस्या में फंस सकते हैं और विकास प्राधिकरण इस पर नियमानुसार कार्रवाई करेगा और किसी न किसी दिन आपके मकान का या आपके कॉलोनी के ध्वस्तीकरण की कार्रवाई इसमें की जा सकती है। दोस्तों, ये बहुत बड़ा सवाल है। काफ़ी लोग कमेंट करके पूछते हैं कि सर, अगर हम अवैध कॉलोनी में मकान लेने से बचना चाहते हैं तो हमें क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, इसके बारे में मैंने अभी आपको बता दिया कि सबसे पहले आप ये सुनिश्चित कर लें कि जहां आप प्लॉट या मकान लेना चाह रहे हैं उसका लेआउट विकास प्राधिकरण से स्वीकृत है या नहीं है, इसकी जानकारी आप विकास प्राधिकरण से कार्यालय में जाके कर सकते हैं। बिना स्वीकृत लेआउट के अंतर्गत कोई भी भूखंड या भवन लेने से आप बचें, क्योंकि वो सारी अवैध रूप से निर्मित की गई कॉलोनियाँ हैं, उसमें कोई भी भूखंड का नक्शा पास नहीं हो सकता है। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा कि ये जो कॉलोनी की लिस्ट आपके सामने आपके स्क्रीन पर है, इसमें जो क्षेत्रफल का कॉलम है, इस कॉलम में जो क्षेत्रफल है वो बीघे में दिया हुआ है। उसके आगे जिस कॉलम में बीघे में है उसमें बीघा लिखा हुआ है और जहां वर्ग गज में है वहां वर्ग गज लिखा हुआ है। कुछ कॉलम क्षेत्रफल वाले ऐसे हैं जिनमें खाली डिजिट लिखी हुई है, संख्या लिखी हुई है, उसके आगे कोई यूनिट नहीं लिखी है। तो जहाँ पे कोई यूनिट नहीं लिखी है उसका मतलब है कि उसका क्षेत्रफल वर्ग मीटर में है, आप ऐसे समझ सकते हैं। जहाँ यूनिट नहीं लिखी है वो वर्ग मीटर में है और जिसमें यूनिट लिखी है तो यूनिट लिखी है, बीघे में है तो बीघा है, अगर वर्ग गज में है तो वर्ग गज में है। इस तरह पूरे गाजियाबाद विकास क्षेत्र के अंतर्गत 321 अवैध कॉलोनियों की सूची आपके स्क्रीन पर है, आप देख रहे हैं। धीरे धीरे आप देखिए कि आप सुरक्षित हैं या नहीं है, आपने जो भूखंड या भवन खरीदा है वो कहीं अवैध कॉलोनी में तो नहीं है। और इसी तरह दोस्तों, मैं बताना चाह रहा हूं कि पूरे प्रदेश में अवैध कॉलोनियों पर उत्तर प्रदेश सरकार का शिकंजा है और किसी भी रूप में अवैध कॉलोनियों में भूखंड या भवन लेना आपका एक गलत निर्णय होगा। विकास प्राधिकरण सीमा के अंतर्गत स्वीकृत कॉलोनियों के अंतर्गत ही भूखंड लें या भवन लें। दोस्तों, प्रदेश के समस्त विकास प्राधिकरणों में इस समय तेजी से नई महायोजनाएं बनाई जा रही हैं या कहीं पर बन रही हैं तो उनको प्रकाशन के लिए भेज दिया गया है। कुछ प्राधिकरणों में इस समय उन पर आपत्ति और सुझाव मांगे जा रहे हैं और कुछ प्राधिकरणों में आपत्ति सुझाव पहले मांगे गए थे, उन आपत्तियों की सुनवाई का काम चल रहा है। दोस्तों, अगर आपको ज्ञात हो, अभी कुछ दिन पहले ही माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ द्वारा भी प्रदेश में बढ़ते हुए अवैध निर्माणों और अवैध कॉलोनियों पर चिंता व्यक्त की गई थी और उन्होंने UP housing and urban planning department को एक सुझाव भी दिया है कि भाई किस तरह से अवैध कॉलोनियों पर और आगे ना बने, नई अवैध कॉलोनियाँ ना बने, अवैध निर्माण ना हो, इसके लिए क्या सुझाव है। तो दोस्तों, मेरा आपसे यही अनुरोध है क्योंकि सरकार आप किसी भी रूप में अवैध कॉलोनियों के निर्माण और अवैध भवनों के निर्माण या अवैध कॉलोनियों के नए विकास और नई कॉलोनियों बनने के लिए कृत संकल्प है कि आपको कोई भी अवैध कॉलोनी आगे ना विकसित हो और पुरानी अवैध कॉलोनियों पर नियमानुसार कार्रवाई की जाए। तो ये आपको ध्यान रखना है कि अवैध निर्माण ना कराएं और किसी भी अवैध कॉलोनी के अंदर कोई भूखंड ना लें। दोस्तों, इसी के साथ ही मैं आपको कुछ अपने व्यूअर्स के कमेंट भी पढ़ के सुना रहा हूं, जिन्होंने कुछ कमेंट किए हैं। इन अवैध निर्माणों या अवैध कॉलोनी से संबंधित जो कमेंट है मैं उनके बारे में बात कर रहा हूं। कई व्यूअर्स इस अवैध कॉलोनी में प्लॉट खरीदने से कैसे बच सकते हैं इसके बारे में पूछते हैं। कुछ व्यूअर्स अवैध कॉलोनी में प्लॉट खरीद कर फंस गए हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो कुछ कमेंट्स को मैं पढ़ के बताता हूं ताकि आप समझ पाए उन कमेंट के माध्यम से कि आप अगर भविष्य में कोई प्लॉट खरीदना चाह रहे हैं तो आपकी भूमि को खरीदते समय जो निर्णय है वो उचित है या नहीं है। दोस्तों, ये हमारे व्यूअर हैं सद्दाम अनीस जी, ये लिखते हैं कि सर, बिल्डर ने हमें एक खेत में कॉलोनी बनाकर दुकान बेच दी और हमने मेन रोड पर दुकान बना ली। अब हमारे ध्वस्तीकरण का नोटिस आ गया है तो क्या करें? और वो नक्शा भी पास नहीं कर रहे हैं, कहते हैं अवैध है, लेकिन हमारे पास उस ज़मीन की रजिस्ट्री है, तो अब मैं क्या करूं? दोस्तों, लोगों को सामान्य रूप से ये ज्ञान है कि अगर हमने प्लॉट की रजिस्ट्री कराई है, हमारे पास ज़मीन के कागज हैं, तो हमारी ज़मीन वैध है। दोस्तों, ज़मीन वैध होने या ना होने की बात नहीं है, बात ये कि जो कॉलोनी है वो वैध है कि नहीं वैध है। अगर आपने अवैध कॉलोनी में प्लॉट खरीद लिया, जैसे ये कमेंट आपने सद्दाम जी का सुना, तो अगर आपकी कॉलोनी अवैध है तो आपकी जो ज़मीन है वो उसकी ऑनरशिप भले ही आपके हक में है, लेकिन उस पर उत्तर प्रदेश नगर योजना विकास अधिनियम के द्वारा जो भवन निर्माण एवं विकास उपविधि और महायोजना बनाई गई है, उसके अंतर्गत अवैध कॉलोनी के अंतर्गत कोई भी निर्माण किया जाना अवैध ही है, तो आप वहाँ पर कोई निर्माण नहीं कर सकते हैं। तो इन्होंने जो मकान या दुकान बना ली इनका पूरी रूप से अवैध है और इस पर कोई भी कार्रवाई विकास प्राधिकरण नक्शा पास या कंपाउंड की नहीं कर सकता है और इनके मकान को ध्वस्त किया जाना संभव है। तो इस तरह के निर्माण से आपको बचना चाहिए। तो दोस्तों, ये हमारे पीके शर्मा जी हैं, एक व्यूअर, उन्होंने कमेंट किया है, dear respected sir, I am specially discussing about Lucknow area. If कोई प्लॉट नगर निगम एरिया में है और उस कॉलोनी का लेआउट डेवलपमेंट अथॉरिटी से अप्रूव्ड नहीं है एंड अथॉरिटी उस प्लॉट पर होम प्लान अप्रूव नहीं करता है, तो क्या उस प्लॉट पर हाउस बनाने के लिए नगर निगम से परमिशन मिलती है? इफ़ मिलती है तो हम कैसे अप्लाई करें? एंड नगर निगम से परमिशन मिलने के बाद होम बनाने से डेवलपमेंट अथॉरिटी को कोई ऑब्जेक्शन तो नहीं होगा? Please sir guide me, I am very grateful to you. दोस्तों, इन्होंने कहा है कि जो बिल्डर बेच रहा है वो इनको ये बता रहा है कि अरे इसमें प्लॉट लेने में आपको क्या दिक्कत है, ये तो नगर निगम की सीमा के अंतर्गत है और इसका तो नक्शा नगर निगम से पास हो जाएगा, आप प्लॉट खरीद लो, नगर निगम से नक्शा पास करा लेना, और ये तो आवासीय है, आप देख लो रजिस्ट्री में मैं आपको आवासीय लिख के दूंगा। तो दोस्तों, इस तरह के प्लॉट भी कॉलोनी भी विक्रेता आपको गलत फंसा के बेचना चाह रहे हैं। नगर निगम सीमा के अंतर्गत होने से कोई मतलब नहीं है। अगर वहाँ पर विकास प्राधिकरण भी है उस शहर में, तो विकास प्राधिकरण की सीमा नगर निगम की सीमा से और बाहर तक सामान्यता होती है। तो विकास प्राधिकरण की सीमा के अंतर्गत नगर निगम तो रहेगा ही, लेकिन नक्शा पास करने का अधिकार उस समय उस क्षेत्र में विकास प्राधिकरण का ही होता है। तो नगर निगम की सीमा होने से कोई मतलब नहीं है, आपको विकास प्राधिकरण से इसकी जानकारी करनी पड़ेगी और नगर निगम सीमा में 143 के माध्यम से अगर किसी ने एग्रीकल्चर लैंड में कोई कॉलोनी बना दी और ये कहता है कि इस ज़मीन का तो हमने 143 करा लिया है, अब आपको नक्शा पास कराने की ज़रूरत नहीं है, आवासीय हो गया है, तो ये उसकी भ्रमित करने वाली सूचना है। विकास प्राधिकरण की सीमा में विकास प्राधिकरण से ही नक्शा पास कराने की जानकारी आपको लेनी है, नगर निगम से इसका कोई लेना देना नहीं है। और विकास प्राधिकरण की सीमा में 143 से भी कोई लेना देना नहीं है। विकास प्राधिकरण की सीमा में जो उस नगर की जो महायोजना होती है, उस महायोजना के अंतर्गत आवासीय भूपयोग के अंतर्गत होना आवश्यक है और आवासीय भूपयोग के अंतर्गत उसका लेआउट स्वीकृत होना आवश्यक है, तभी आप उस भूखंड को खरीदें, अन्यथा आपका भूखंड अवैध कॉलोनी में या अवैध निर्माण के अंतर्गत माना जाएगा। दोस्तों, इन कमेंट्स के माध्यम से मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि किस तरह बिल्डर आपको अवैध कॉलोनी में ज़मीन खरीदने के लिए फंसाते हैं, क्या क्या बोलते हैं, लेकिन आपको इसकी जानकारी हो जाए। इस वीडियो का बनाने का उद्देश्य यही है कि आप बिल्डर के इन झांसों में ना फंसें और पूरी जानकारी आपको तथ्यों की रहेगी तो आप सही वैध कॉलोनी में ही प्लॉट खरीदेंगे और आपकी जो मेहनत की कमाई है वो किसी बिल्डर की गलत सूचना से या जाल में फंसाने से वेस्ट नहीं होगी, बर्बाद नहीं होगी और जानकारी के साथ आप विकास प्राधिकरण से स्वीकृत लेआउट के अंतर्गत ही प्लॉट खरीदेंगे, ये मुझे आशा है। इस वीडियो बनाने का मेरा उद्देश्य भी यही है। दोस्तों, अब आपने आशा है कि अपने स्क्रीन पर जो गाजियाबाद विकास प्राधिकरण द्वारा 321 अवैध कॉलोनियों की सूची मैं आपको दिखा रहा हूँ, साथ साथ आप देखते भी जा रहे हैं, वो आपने देख ली होगी। और मैं इस जो वीडियो है इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस अवैध कॉलोनी की सूची का लिंक भी दूंगा, आप वहां से इस सूची को डाउनलोड करके देख सकते हैं। और दोस्तों, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ इसके बारे में मैंने एक वीडियो पहले भी बनाया था, जिस वीडियो का नाम है महायोजना क्या होती है। इसका मैं लिंक ऊपर आई बटन में दे रहा हूँ, आप देख लीजिए। उस वीडियो में मैंने ये बताया है कि वो कौन कौन से फैक्टर हैं जो बिल्डर आपको बेचने के समय यूज करता है और आपको झांसे देकर गलत या अवैध कॉलोनी में प्लॉट खरीदने के लिए मजबूर कर देता है, उनसे आपको बचना है। तो जो आई बटन में वीडियो है वो देखना आवश्यक है ताकि आप उन बिल्डर्स की टेक्निक्स पर जो आपको गलत प्लॉट बेचने के लिए अपनाता है बच सकते हैं। दोस्तों नमस्कार, ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगले वीडियो में किसी महत्वपूर्ण दिन पर फिर आपसे चर्चा करेंगे।